नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मध्य प्रदेश GNM result 2023 latest update में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको मध्य प्रदेश GNM result 2023 से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट आपको देने वाले हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको ये भी बताएंगे कि अभी कितने दिनों और लग लग जाएंगे मध्य प्रदेश GNM result 2023 को जारी होने में, क्योंकि अभी तक कोर्ट ही स्टेटस शो हो रहा है। ऐसे में, में मध्य प्रदेश GNM result आखिरकार इतनी देरी से क्यों जारी किया जा रहा है, इस बार क्या होने वाला है, क्या मध्य प्रदेश GNM result 2023 को नहीं जारी किया जाएगा? आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों आप लोगों से केवल एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को हो सके अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, ताकि इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मिलती रहे, क्योंकि हम लगातार खास अपडेट आपके लिए लेकर आते रहते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम होगा कि मध्य प्रदेश GNM result का इंतज़ार बहुत से अभ्यर्थी लगातार कर रहे हैं और वो यही सवाल पूछ रहे हैं कि मध्य प्रदेश GNM result आखिरकार इतनी देरी से इस बार क्यों आ रहा है और मध्य प्रदेश GNM result 2023 को जारी होने में अभी और कितना समय लगेगा, क्या रिजल्ट इस बार काफ़ी देरी से आएगा? तो दोस्तों हम आपको बता दें कि मध्य प्रदेश GNM की जो 22 तारीख को नोटिस जारी की गई थी, 22 जून को नोटिस जारी होने के बाद अभी तक मध्य प्रदेश GNM की ऑफिशियल वेबसाइट की कोई नोटिस जारी नहीं की गई है और मध्य प्रदेश GNM result 2023 से संबंधित जो 22 जून को नोटिस जारी की गई थी उसमें रिजल्ट से संबंधित यही बताया गया था कि मध्य प्रदेश GNM result 2023 को किसी कारणवश रोका गया है। लेकिन उसके बाद जो अपडेट आई थी कि मध्य प्रदेश GNM result 2023 जो है वो कोर्ट में हो चुका है। ऐसे में अब छात्रों के मन में यही सवाल उत्पन्न हो रहा होगा कि मध्य प्रदेश GNM result 2023 आखिरकार कब तक जारी होगा और कितने दिनों में जारी किया जा सकता है। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि मध्य प्रदेश GNM result 2023 जो जारी किया जा सकता है वो अक्टूबर माह में जारी किया जा सकता है। अक्टूबर माह में ही मध्य प्रदेश GNM result 2023 को जारी होने की संपूर्ण संभावना बताई जा रही है। ऐसे में मध्य प्रदेश GNM result जितने भी कैंडिडेट हैं, अगर वो मध्य प्रदेश GNM result 2023 के इंतज़ार कर रहे हैं तो उनको केवल एक महीने का और इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि अक्टूबर माह में ही मध्य प्रदेश GNM result 2023 को जारी किया जाएगा। और इतनी देरी होने का सबसे बड़ा कारण है कि कोर्ट, ये जो मध्य प्रदेश GNM result है वो कोर्ट में पेंडिंग है और पेंडिंग होने के कारण इस बार काफ़ी देरी से आने की रिजल्ट की संभावना है।